एक सवाल बड़ा इंटरेस्टिंग सा था, उनका ये कहना था कि सर जब मैं मॉक पेपर सॉल्व करता हूं तो मेरी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी होती है। जब मैं मॉक पेपर सॉल्व करता हूं तब तो मेरी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी होती है, लेकिन जब एक्चुअल एग्जामिनेशन में जाता हूं तो फिर वहां वो परफॉर्मेंस नहीं रहती। और उसका कारण भी उन्होंने बताया। जैसे हम कई बार अपनी समस्या की जड़ को जानते हैं, तो उन्होंने कहा कि सर जो परफॉर्मेंस वाला जो प्रेशर होता है ना, उसकी वजह से मैं एग्जाम में, एक्चुअल एग्जामिनेशन में गड़बड़ कर देता हूं। तो देखो, इसका सीधा सा एक तरीका है कि आपको सबसे पहले इसका डायनेमिक समझना पड़ेगा, कहां पे गड़बड़ हो रही है। एक तो आप सभी के लिए सजेशन है कि आप जो भी एग्जाम लिखने जाते हैं, किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की मैं बात करूं फॉर दैट मैटर, हमेशा उसके कम से कम 10 से 15 मॉक सॉल्व करके जाइए। एटलीस्ट 10 टू 15 मॉक्स आपके पास सॉल्व्ड होने चाहिए और उसकी डिटेल्ड एनालिसिस होनी चाहिए। कोई कई बार स्टूडेंट्स ये सवाल पूछते हैं कि सर मुझे कौन सा सेक्शन जो है वो एग्जाम में पहले करना चाहिए, मुझे ग्रामर बेस्ड क्वेश्चन करना चाहिए, वोकैबुलरी बेस्ड करना चाहिए या कॉम्प्रिहेंशन बेस्ड क्वेश्चन जो है एग्जाम्स में पहले अटेम्प्ट करने चाहिए। मैं ये आपको नहीं बता सकता क्योंकि आपका कौन सा एरिया पे कमांड बेहतर है वो आप जानते हैं और कहाँ के पढ़ रहे होते हैं। तो ये तो सबसे पहले ये आपको तय करना होगा कि किस पर्टिकुलर सेक्शन से आप जब शुरू करें इंग्लिश को, थोड़ा सा जब मैं बोल रहा हूं तो एग्जाम में क्या STRATEGY होनी चाहिए हम उसकी बात कर रहे हैं यहाँ पे। तो कोई भी पेपर आप लिखने जाएं, जैसे मैंने पहले कहा कि एटलीस्ट मैं यहाँ पे नोट भी करते हुए आपके लिए चलता हूं कि भाई कम से कम आप 10 टू 15 मॉक्स जो हैं वो सॉल्व करके आपको जाने हैं जो भी एग्जाम आप लिखने जा रहे हैं, और उसकी डिटेल्ड एनालिसिस करके जानी है। डिटेल्ड एनालिसिस से आप क्या समझते हैं? डिटेल्ड एनालिसिस एक बार समझा देता हूं कि भाई डिटेल्ड एनालिसिस से मैं कहना क्या चाहता हूं। मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल किसी भी एग्जाम के अंदर इंग्लिश के अंदर 100 क्वेश्चन है, एक एग्जाम्पल के लिए बात कही जा रही है। अब 100 क्वेश्चंस में से आपने जो अटेम्प्ट किया आ, वो सपोज आप कर पाए 85। मान लीजिए ये 60 मिनट का टाइम था आपके पास 100 क्वेश्चन के लिए, और जब भी आप मॉक पेपर लिखोगे आप बिल्कुल वही सिचुएशन घर पे भी क्रिएट करोगे जो आपको एक्चुअल एग्जामिनेशन में फेस करने को मिलता है, जिस भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं। मैं इसीलिए एक जनरल बात कर रहा हूं और एक जनरल एग्जाम्पल ले रहा हूं। ये नहीं कि 100 क्वेश्चन के लिए दिन भर का समय है, 40 कर लिया नाश्ते से पहले, लंच के बाद 30 कर लिया, बाद में शाम को कर लेंगे, ऐसे नहीं। 60 मिनट से कमरा बंद होना चाहिए, मोबाइल का कोई इंटरफेरेंस नहीं, ना तो उसमें कुछ देखना है आपको, ना गूगल करना है, कुछ नहीं। आपके पास एक टाइमर होना चाहिए, घड़ी हाथ में होनी चाहिए, एक घंटे का टाइम है, 100 क्वेश्चंस मेरे पास हैं। अब 100 में से मेरे अटेम्प्ट कितने हो गए, 85 मान लो आपने टोटल अटेम्प्ट किए। 85 में से आपके जो हैं 75 लेट से करेक्ट हो गए और 10 जो हैं वो आपके रॉन्ग हो गए।
अब आपकी डिटेल्ड एनालिसिस यहां पे शुरू होगी कि मेरे साथ क्या गड़बड़ हुई है। और जब भी आप मॉक पेपर सॉल्व करते हो किसी भी एग्जाम के लिए, किसी भी सेक्शन के लिए, एक सिंपल सी बात है कि पहले उस पर्टिकुलर सेक्शन के जितने भी चैप्टर्स हैं उनकी कंसेप्चुअल क्लैरिटी, उनके ऊपर प्रैक्टिस क्वेश्चंस, क्वेश्चन की प्रैक्टिसिंग। जैसे मैं आपको हर एक बैच के अंदर एक ग्रेडेड पैटर्न में क्वेश्चन कराता हूं। अभी जैसे बैंकिंग का बैच शुरू हुआ है तो वहां बस अभी पहली क्लास हुई है, उसके बाद छुट्टियां पड़ गई, अब कल से हमारी क्लासेस होंगी। तो वहां पे आप क्या देख रहे हो कि अभी बेसिक लेवल के क्वेश्चन हो रहे हैं, लेवल वन होता है, लेवल टू होता है, लेवल थ्री होगा, इस तरीके से, जिसको हम बेसिक लेवल या primary level, intermediate level, advance level कहते हैं। इस तरह से हर एक सेक्शन के अंदर, हर एक चैप्टर के अंदर आपको इस तरह से क्वेश्चंस मिलते हैं। तो आपको सबसे पहले यह तय करना है कि आखिर क्या कारण रह गए कि ये पंद्रह क्वेश्चन आपसे नहीं हुए, आप नहीं कर पाए। बिकॉज जब सिक्सटी मिनट्स का टाइम है तो ये बात अंडरस्टूड है कि अगर कोई भी क्वेश्चन आपको तीस सेकंड से ज्यादा आपने समय लिया और उसके बाद भी वो आपको समझ में नहीं आ रहा है that how to approach this question, so it's better to leave that question. इज्जत पे बात नहीं ले लेनी, ईगो पे, अब भैया मुझसे कैसे नहीं होगा, मैं क्लास में टॉपर रहा हूं, अपने कोचिंग वाले क्लास में भी सबसे पहले आंसर करता हूं, ये मुझसे कैसे नहीं होगा, ये काम नहीं करना है। बिकॉज आपको पता है कि हार्डली थर्टी सेकेंड्स, हार्डली नहीं होता है उतना भी। तो अगर मतलब पंद्रह सेकेंड बीस सेकेंड लग चुका है और आपको कुछ नहीं समझ आ रहा कि how to approach this question, कौन सा कॉन्सेप्ट लग रहा है, या ऑप्शन के जरिए भी आपको कोई मदद नहीं मिल रही है, तो it's better to leave that question. लेकिन जब आप एनालिसिस करेंगे तो आप ये जरूर पता करेंगे कि भाई ये पंद्रह क्वेश्चन मुझसे क्यों नहीं हुए, इस वाई का जवाब आपको चाहिए, इस वाई का जवाब आपको चाहिए। उसके बाद क्या हुआ कि आपको पचासी क्वेश्चन जो आपने सॉल्व किए हैं, डेफिनेटली इन क्वेश्चंस पे आपको कमांड थी, आपको ये लगा था कि नहीं मैं ये क्वेश्चन कर रहा हूं, ये क्वेश्चन सही, और यहां तुक्का नहीं मारना है, वो वाला काम नहीं करना, क्योंकि एक्चुअल एग्जामिनेशन से पहले जब इस लेवल की आपकी तैयारी होगी ना, तो कभी भी आप एक्चुअल एग्जाम में कभी भी आप जो है डिप्रेस नहीं होंगे या डाउन फील नहीं करेंगे या मेरी तो तैयारी अच्छी नहीं हुई है या आप नर्वस नहीं होंगे, ये सब कुछ नहीं होने वाला है, क्योंकि उसके पहले ही आपने उस तरह के पंद्रह पेपर्स को एटलीस्ट सॉल्व किया है और उसकी डिटेल्ड एनालिसिस की है।